Hello and welcome to Prayag Career Institute's English class. यह वीडियो कॉम्पिटिटिव इंग्लिश की प्रैक्टिस के लिए उसके टॉपिक सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट की रिवीजन एक्सरसाइज वन की प्रैक्टिस के लिए है। आइए पहले सेंटेंस से हम इसको मिस्टेक्स फाइंड आउट करना और करेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। The available statistics indicate that the greenhouse degradation on Earth will be significant in the coming years and human life will face more and more danger. तो यहाँ पर देखिए स्टैटिस्टिक्स के साथ में ये चूँकि प्लूरल है इसलिए इसके साथ में यहाँ इंडिकेट वर्ब आया है और ये मतलब इंडिकेट आया है लेकिन इंडिकेट स्टैटिस्टिक्स के कारण आया है ऐसा नहीं है, लेकिन मेरे कहने का तात्पर्य है कि यह प्लूरल में है और चूँकि यह इसके साथ एस और एस नहीं इसलिए प्लूरल में है, तो प्लूरल में आने का कारण इसका प्लूरल होना है, स्टैटिस्टिक्स की प्लूरल फॉर्म होना है, इसके कारण यह प्लूरल फॉर्म में है। एंड बाकी दोनों जगह विल और विल है, यहाँ भी विल है और यहाँ भी विल है, तो यहाँ तो इसका सिंगुलर प्लूरल देखने का कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि वो मॉडल ऑक्सिलरीज होती है और यहाँ सिंगुलर प्लूरल नहीं होता है। तो इंडिकेट अपने स्टैटिस्टिक्स के अकॉर्डिंग ठीक वर्ब है, इसलिए इसका जो आंसर है वह ई है and there is no error ऐसा कहा जाएगा। Second sentence, what were once glorious forts are now nothing but piles of rubble. तो यहाँ पर व्हाट का तात्पर्य, व्हाट तो वैसे सिंगुलर होता है लेकिन व्हाट का अर्थ यहाँ वंस ग्लोरियस फोर्ट्स से ही है। तो यहाँ व्हाट का मतलब है द थिंग्स दैट, तो यहाँ द थिंग्स दैट, व्हाट का मतलब यहाँ हो गया द थिंग्स दैट, इसलिए इसकी जगह पर वर आएगा, इसके चूँकि इसका मीनिंग द थिंग्स दैट हो गया तो इसलिए इसके साथ प्लूरल वर्ब होगी और प्लूरल वर्ब में वर यूज किया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ प्लूरल वर्ब हो गई वंस ग्लोरियस फोर्ट्स द, अब यही है the things that were once glorious forts, और उसी व्हाट का वही जो थिंग्स दैट, द थिंग्स दैट वही इसका आर का सब्जेक्ट हो जाएगा, तो इसलिए दोनों जगह आर और were and are plural verbs he use की जाएँगे और इस तरह से यह सेंटेंस भी ठीक है, इसमें भी कोई मिस्टेक नहीं है। एंड uh, यहाँ पर जो हमने द थिंग्स दैट कहा है वह द थिंग्स दोज भी हम यहाँ कह सकते हैं, हालाँकि दैट को सिंगुलर प्लूरल दोनों के लिए यूज करते हैं, लेकिन दैट का प्लूरल दोज भी होता है तो दोज भी यहाँ लगा सकते हैं। तो इस तरह से इसका भी आंसर ई है और इसमें भी कोई एरर नहीं है, ऐसा यह यही निर्णय इसका होगा।
थर्ड सेंटेंस में the idea of introducing genes to correct heritable and other disorders are revolutionary. तो यहाँ पर देखिए पॉइंट ये इसका पार्ट डी है। डी पार्ट में आर का जो सब्जेक्ट है वह द आइडिया है एंड चूँकि इसका सब्जेक्ट द आइडिया है तो द आइडिया चूँकि सिंगुलर है इसलिए आर को भी सिंगुलर होना चाहिए, तो इसलिए यहाँ आर की जगह इज लगाना उचित होगा एंड यही इसका एरर है कि इसमें आर लगा हुआ है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आर है, यह एरर है और इसकी जगह पर इज लिखा जाएगा, ये इसका करेक्शन है। तो थर्ड सेंटेंस के पार्ट डी में आर की जगह इज लिखा जाएगा, ये इसका करेक्शन है। Fourth sentence is, in our college it was obligatory for each of the students to buy his own instruments. तो यहाँ भी देखिए इन ईच, जहाँ भी ये it was obligatory, it was, it के साथ वाज आया है for each of the students, बाकी कहीं कोई वर्ब नहीं आई है। तो इस तरह से ये uh, पूरी तरह से सेंटेंस सही है and there is no error. E answer is of fourth sentence और fourth question. Fifth sentence is a body of volunteers have been organised. तो यहाँ पे देखिए अब बॉडी एक सिंगुलर है और सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट का जो वर्ब है वह हैज, हैव है यहाँ, जो कि हैज होनी चाहिए क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब। तो यहाँ चूँकि इसका सब्जेक्ट बॉडी सिंगुलर है तो इसलिए ये भी यहाँ हैज होना चाहिए, यही इसमें मिस्टेक है। तो इसको लेकिन पूरा सेंटेंस फिर भी हमें एक बार पढ़ लेना चाहिए। A body of volunteers have been means has been, अब मैं इसको पढ़ रहा हूँ करेक्शन के साथ, has been organised to help the faculty members in their attempt to raise the funds. तो बाकी सब ठीक है, यहाँ हैव की जगह यानी पार्ट बी में, फिफ्थ सेंटेंस के पार्ट बी में हैव के स्थान पर हैज लिखा जाएगा, यही करेक्शन इसमें होगा। Sixth sentence, most of the news pertaining to the sudden demise of the spiritual guru have been communicated. तो यहाँ पर देखिए most of the news, news जो है सिंगुलर वर्ड होता है या सिंगुलर सब्जेक्ट या सिंगुलर नाउन होता है एंड इसका जो वर्ब है वह हैव बीन है यहाँ। तो हैव तो हमेशा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आती है, तो इसलिए इसको क्या होना चाहिए, क्योंकि इसका जो सब्जेक्ट है वह सिंगुलर है तो इसलिए इसको भी सिंगुलर होना चाहिए, तो इसलिए यहाँ हैव की जगह पर इसको हैज कर दिया जाएगा। तो यही इसकी, इसका एरर क्या है, तो एरर पार्ट सी में हैव लिखा है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी हैव लिखा है, ये इसका, इसकी एरर है और इसकी जगह हैज लिखा जाना चाहिए, ये इसका करेक्शन है। इस तरह से सिक्स्थ सेंटेंस के पार्ट सी में हैव के स्थान पर हैज लिखा जाएगा, ये इसका करेक्शन है।
Now seventh sentence, not only the doctor but also the nurses of the nursing home is very kind and helpful to the attendants. तो यहाँ पर देखिए यह sentence not only and but also से जुड़ा हुआ है। इसमें एक सब्जेक्ट डॉक्टर है एंड दूसरे सेंटेंस, दूसरा जो सब्जेक्ट है बट ऑल्सो से जुड़ा हुआ दैट इज नर्सेज। तो ऐसी स्थिति में जब दो नाउन या दो subject not only but also से जुड़े हुए होते हैं और वे अलग-अलग और अलग-अलग पर्सन के होते हैं, तो जो वर्ब होती है वह पास वाले शब्द के अनुसार यूज की जाती है। तो अलग-अलग नंबर और अलग-अलग पर्सन के होने पर पास वाले सब्जेक्ट को देखा जाता है। तो इज यानी वर्ब के सबसे पास वाला जो सब्जेक्ट है वह नर्सेज है, नर्सेज प्लूरल में है, तो इसलिए इसके साथ प्लूरल के साथ यहाँ भी प्लूरल वर्ब होनी चाहिए और इस तरह से नर्सेज आर यहाँ पर होगा। तो पार्ट सी के पार्ट सी सेवंथ सेंटेंस के पार्ट सी में इज यहाँ पर एरर है एंड is को आर में लिखा जाना चाहिए, यह इसका करेक्शन है। तो इज को आर में लिख दिया जाएगा जहाँ पर इस कर्सर जहाँ पर राउंड राउंड मूव कर रहा है। Next sentence is, there were reports a few days before the general election that amendment on primary education should be made compulsory in India. तो there were reports, ये भी सेंटेंस एकदम सही है क्योंकि there were reports के अकॉर्डिंग वर आ रहा है a few days before the general election that amendment on the primary education should be, तो और कहीं यहाँ वर को ही देखना है, बाकी और किसी जगह पर सिंगुलर प्लूरल देखने की आवश्यकता नहीं है। तो एट्थ सेंटेंस का भी आंसर ई है, there is no error in this sentence. Ninth sentence, if any proof was needed to show that the United Nations have lately become a policy tool in the hands of the US and that the world's sole might has a subservient international body, it was provided by President Obama's angry comment. तो यहाँ पर देखिए बाकी तो कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन if any proof was needed to show that the United Nations have lately become, तो यहाँ पर हैव लेटली बिकम आया है पार्ट बी में, तो हैव हमेशा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आता है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ नहीं आता है। तो अगर यहाँ ये हैव आया है तो इसका सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल होना चाहिए, लेकिन दैट द यूनाइटेड नेशंस, तो यूनाइटेड नेशंस जो है आ, वो क्या है, वह एक संस्था का नाम है, और अगर किसी संस्था का नाम प्लूरल शब्दों में भी होता है या प्लूरल नाउन में भी होता है तब भी उसको सिंगुलर ही माना जाता है। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वह प्लूरल है लेकिन उसको सिंगुलर ही माना जाता है। इसी तरह से यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन को भी यहाँ बेशक यूनाइटेड नेशंस लिखा हुआ है लेकिन ये संस्था का नाम है चूंकि, इसलिए इसको प्लूरल। जैसे गुलिवर्स नाइट्स, इस तरह से एक ये बुक का नाम है, वहाँ उसको सिंगुलर माना जाता है। तो इस तरह से यहाँ भी इसको सिंगुलर माना जाएगा और इसको सिंगुलर माने जाने पर हैव को क्या करना होगा, हैव को हैज में चेंज करना होगा, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब ही आएगी इसलिए। तो नाइन्थ सेंटेंस के बी पार्ट में हैव को हटा करके हैज किया जाएगा, यह इसका करेक्शन है। Tenth sentence, nobody else but these comely young women have played a prank on you, but it is pitiable that you don't understand it. तो टेंथ सेंटेंस में भी कोई एरर नहीं है क्योंकि यहाँ भी nobody else but these comely young women have, तो यहाँ भी विमेन प्लूरल है, इसके साथ में हैव आया हुआ है, तो इस तरह से इट के साथ में इज आया हुआ है, दैट यू डोंट अंडरस्टैंड। तो यहाँ सभी जो भी सब्जेक्ट्स आए हैं इन सभी सब्जेक्ट्स के साथ यूजफुल वर्ब्स और आ, मतलब right form of the verb लगी हुई है, तो इसलिए देयर इज नो मिस्टेक। इसका भी आंसर ई है, no error in the sentence. What she says and what she does are in, incomprehensible to an ordinary mind like yours. तो यहाँ भी देखिए ये एंड से जुड़े हुए दो हैं, what she says ये एक क्लॉज है एंड what she does ये अनदर क्लॉज है। तो जब दो क्लॉज एंड से जुड़ी होती हैं तो उनका भी जो वर्ब होती है वह प्लूरल ही मानी जाती है, तो इसलिए यहाँ प्लूरल वर्ब आई है और चूंकि प्लूरल वर्ब आने के कारण यहाँ और किसी जगह कोई देखने की आवश्यकता मीन्स और यहाँ कोई एरर नहीं है, किसी जगह वर्ब नहीं है, यही ऑर्डिनरी माइंड लाइक योर्स, तो और कहीं वर्ब की आवश्यकता है नहीं और, और कहीं वर्ब्स है भी नहीं, तो इसलिए ये यहाँ पर ये नो करेक्शन है, there is no need of, तो इसलिए इसका भी आंसर ए है, no error. Twelfth sentence, have either of the two candidates been selected. तो जहां आइदर होता है तो आइदर का मतलब वन ऑफ द टू होता है, वन ऑफ द टू होने के कारण यह सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाता है और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है, तो यहाँ भी हैव आइदर की जगह पर हैज आइदर होना चाहिए। Has either of the two candidates been selected, यह इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ट्वेल्थ सेंटेंस में पार्ट ए में हैव के स्थान पर हैज यूज किया जाएगा। This is the mistake here and this is the correction. Thirteenth sentence, does his daily struggle for existence leave Time to ponder over international affairs. तो यहाँ देखिए डज हिज डेली स्ट्रगल, तो डज, डज के साथ हिज डेली स्ट्रगल इसका सब्जेक्ट है, तो डेली स्ट्रगल एक नाउन है और इसके साथ सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ डज आया है, तो ये कॉम्बिनेशन ठीक है। फॉर एग्जिस्टेंस लीव टाइम, चूँकि does his struggle for existence leave first form है, तो चूँकि डज आया है तो इसलिए यहाँ फर्स्ट फॉर्म आएगी आएगी। Leave time to ponder over, to ponder infinitive है, इसको किसी uh, तरह से अग्री होने की आवश्यकता नहीं, ओवर इंटरनेशनल अफेयर्स। तो इस तरह से थर्टीन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। uh, जो वर्ब है डज, स्ट्रगल और लीव का आपस में अच्छा तालमेल है and there is no mistake in it, and इसलिए ई ऑप्शन इसका राइट आंसर है, सही आंसर इसका ई ऑप्शन है and there is no error in this sentence. Fourteen sentence is those athletes who did not adhere to the rules of athletics was deprived of was deprived of taking part in the championship. Those athletes who did not adhere to the rules of athletics, तो यहाँ देखिए जो जो was है पार्ट सी में was है, was का सब्जेक्ट क्या है यह देखिए, तो was का सब्जेक्ट है those athletes, एंड चूँकि was का सब्जेक्ट those athletes है तो इसलिए इसलिए यहाँ was, चूँकि एथलीट्स क्या है प्लूरल में है, तो यहाँ was को भी किसमें होना चाहिए, प्लूरल में होना चाहिए, क्योंकि was जो है वह those athletes की वर्ब है एंड those athletes चूँकि प्लूरल में है तो यहाँ भी वर्ब प्लूरल में होनी चाहिए और इसको देखते हुए यहाँ वर होना चाहिए ना कि वॉज होना चाहिए। तो इस तरह से यहाँ पार्ट सी में वॉज की जगह पर वर लिखा जाएगा, यही इसका एरर है और यही इसका करेक्शन है। फोर्टीन सेंटेंस में पार्ट सी में वॉज की जगह पर वर आएगा। Fifteenth sentence, each faculty member as as well as most of the students were of the view that there should be many more new courses. तो यहाँ पर ईच फैकल्टी मेंबर, तो जहाँ ईच आ जाता है सब्जेक्ट के साथ में वहाँ वर्ब सिंगुलर होती है, तो ईच फैकल्टी मेंबर और as well as most of the students, जहाँ एज वेल एज से अगर कोई दूसरा सब्जेक्ट जुड़ा हुआ होता है तो उस सब्जेक्ट का मेन सब्जेक्ट और वर्ब पर कोई फर्क या प्रभाव नहीं पड़ता है। तो इसलिए ईच फैकल्टी मेंबर यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब भी सिंगुलर ही आती है और आनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर चूँकि सी सेक्शन में या सी पार्ट में वर आ रही है वर्ब और इस वर का जो सब्जेक्ट है वह ईच फैकल्टी है, इसलिए वर की जगह पर वॉज लिखा जाएगा एंड यही इसका यही इसकी एरर है और इस वर की जगह वॉज लिखा जाना इसका सोल्यूशन है। तो पार्ट सी में वर की जगह वर को हटा करके वॉज लिखा जाना सही सोल्यूशन है। Sixteen sentence measles are a disease. तो मीजल्स देखिए एक ऐसा वर्ड और डिजीज का नाम होता है जो फॉर्म में तो प्लूरल जैसा लगता है, लेकिन वास्तव में यह मीनिंग में सिंगुलर होता है एंड मीनिंग के अकॉर्डिंग यह सिंगुलर होता है। तो चूंकि सिंगुलर है तो इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब की आवश्यकता होती है। तो इसलिए मीजल्स आर अ डिजीज की जगह मीजल्स इज ए डिजीज कहा जाएगा, इसलिए आर की जगह यहाँ इज आएगा और यही इसमें मिस्टेक है। कॉज्ड बाय वायरस आगे इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। मीजल्स, अब इसको हम इज कह करके पढ़ेंगे। Measles is a disease caused by a virus contact with fluids from and infected person's nose and mouth either directly or through aerosol transmission. 17th sentence, the lawyers face the same problems in their day-to-day lives as do an ordinary. यहाँ पर देखिए द लॉयर्स के साथ में फेस वर्ड आया है क्योंकि लॉयर्स यहाँ पर प्लूरल नाउन है, चूंकि एस आया है तो एस के साथ यह प्लूरल हो गया है। तो the lawyers face the same problem in their day to day lives as, as के बाद यह क्या है, डू आया है, डू एन ऑर्डिनरी मैन। तो ये एक ऐसा पैटर्न है कि इसमें आ, मतलब जो वर्ब होती, जो सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट के बाद जो वर्ब आनी होती है वह वर्ब अपने जगह से पहले ही, सब्जेक्ट से पहले आ जाती है। तो ऐसी स्थिति में डू यहाँ पर पहले आया हुआ है एंड इसलिए यहाँ देखिए डू का जो सब्जेक्ट है वो ऑर्डिनरी मैन है और ऑर्डिनरी मैन के साथ सिंपल सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसके साथ डज यूज होगी, क्योंकि सिंपल सेंटेंस के अकॉर्डिंग यानी सिंपल प्रेजेंट टेंस के अकॉर्डिंग इसको देखना होगा। तो इसलिए as does an ordinary man of our society होगा, ना कि as do an ordinary man. क्योंकि ऑर्डिनरी मैन सिंगुलर है तो सिंगुलर के लिए सिंगुलर वर्ब चाहिए, तो डज एन ऑर्डिनरी मैन हो जाएगा। तो इसलिए सेवनटीन्थ सेंटेंस के पार्ट सी में डू को हटा करके वहां पर डज या डू में ई एस जोड़ करके इसको डज किया जाएगा। Eighteenth sentence is every man and woman of the village. तो चूंकि जहां ईच और एवरी आ जाता है किसी नाउन से पहले या सब्जेक्ट से पहले तो वहां वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है। तो इसलिए यहाँ भी every man and woman of the village, चूंकि एवरी आ गया है तो यहाँ जो हैव कम आउट है, ये have come out is not the right use. तो यहाँ पर चूंकि एवरी के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है तो यहाँ भी क्या होगा, सिंगुलर वर्ब आएगी और सिंगुलर वर्ब हैव की जगह पर हैज होती है, तो हैज कम आउट होगा, ना कि हैव कम आउट होगा। तो यानी कि एटीन्थ सेंटेंस के पार्ट बी में हैव को हटा करके यहाँ हैज कर दिया जाएगा और यही इसका करेक्शन होगा। Nineteenth sentence, if Mahatma Gandhi was alive he would start, चूंकि यहाँ वुड आया है तो सीधी सी बात है ये इमेजिनेटिव सेंटेंस है और एक ऐसा कल्पना वाला सेंटेंस है जो बियॉन्ड इमेजिनेशन होता है। तो ऐसे सेंटेंस में जो कंडीशनल सेंटेंस होता है जिसमें इफ आया होता है उसमें हमेशा बियॉन्ड इमेजिनेशन वाले सेंटेंसेस को बोलने के लिए, अ, सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, लेकिन वर्ब उसमें, अ, सिंपल पास्ट की प्लूरल वर्ब होती है, तो वॉज की जगह यहाँ पर हमेशा वर आता है। तो यहाँ भी वॉज की जगह पर वर लिखा जाएगा और कहा जाएगा if Mahatma Gandhi were alive he would start weeping. तो यहाँ, अ, पार्ट बी में नाइनटीन सेंटेंस के पार्ट बी में वॉज की जगह वर लिखा जाएगा, जिसकी हिंदी होगी अगर महात्मा गांधी जिंदा होते। Twentieth sentence, an ability to shrink and reduce oneself to a tiny form and reverse the process whenever desired belongs to the realm of fantasy and is heard of only in fairy tales or tales of magic. तो an ability to shrink and reduce, तो यहाँ पर क्या है, an ability to shrink and reduce oneself to a tiny form and reverse. तो यहाँ ये देखिए ability to shrink, to shrink जो है वह इन्फिनेटिव है, यहाँ ये कोई, आ, फाइनाइट वर्ब नहीं है। एंड वन रिड्यूस वन सेल्फ, ये भी फाइनाइट वर्ब नहीं है। To a tiny form and reverse the process, ये भी क्या है, ये भी यहाँ पर the ability to shrink and reduce oneself to a tiny form and reverse, ये भी यहाँ फाइनाइट वर्ब नहीं है, यहाँ भी ये नॉन फाइनाइट वर्ब भी है। Reverse the process whenever desired belongs to, तो ये जो बिलोंग्स है ये फाइनाइट वर्ब है और ये इसका जो सब्जेक्ट है वह एबिलिटी है, जिसके अकॉर्डिंग इसके साथ एबिलिटी सिंगुलर, अ, सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट होने के साथ बिलोंग के साथ एस और ई एस यानी एस लगा हुआ है, तो ये सिंगुलर वर्ब हो गई है। अब तो ये इस तरह से belongs to the realm of fantasy and is heard of only, तो फैंटेसी, और यहाँ मतलब इस पूरे के पूरे सेंटेंस को यह सब्जेक्ट मान लिया गया है, तो इसका जो वर्ब है वह इज हो गया, is heard of only in fairy tales और टेल्स ऑफ मैजिक। तो इस तरह से यह सेंटेंस सही है, इसमें, अ, सिंगुलर वर्ब का यूज किया गया है।
Twenty first sentence, where she went and where she left her purse are not known, are not known to us, so it is of no use being worried about her. तो where she went and where she left her purse, ये दो सेंटेंस हैं और चूँकि दो सेंटेंस एंड से जुड़े हुए हैं तो इनको प्लूरल माना जाता है इंग्लिश में और इसलिए इनके साथ प्लूरल वर्ब ही आएगी। शायद अभी ऊपर भी इस तरह का एक सेंटेंस था तो इसके साथ प्लूरल वर्ब ही आएगी और प्लूरल वर्ब होने के कारण यहाँ आर आया हुआ है, are not known to us, so it is of no use being worried about her. और इस तरह से यहाँ, आ, ये सेंटेंस, आ, ठीक हो गया है। तो इसका मतलब यह है कि 21 में भी कोई मिस्टेक नहीं है और इसका आंसर भी ई है, जिसमें कि किसी, अ, नो एरर है और इसमें किसी करेक्शन की आवश्यकता नहीं है। एंड, uh, uh, इसमें 20 में भी आवश्यकता नहीं थी, 21 में भी आवश्यकता नहीं है। Now is the twenty second sentence, one of the developing और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज। तो यहाँ देखिए आर आया हुआ है, जबकि आर का जो सब्जेक्ट है वह क्या है, आर का सब्जेक्ट है वन ऑफ द डेवलपिंग और वन, वन इसका सब्जेक्ट है। तो ऑफ से पहले अगर वन आता है तो वन को ही सब्जेक्ट माना जाता है, इसके बाद आने वाले नाउन को सब्जेक्ट नहीं माना जाता है। इस दृष्टि से या इस पॉइंट ऑफ व्यू से आ, वन इसका सब्जेक्ट है, चूँकि वन सब्जेक्ट है तो वह सिंगुलर हो गया और सिंगुलर सब्जेक्ट होने पर आ, यहाँ वर्ब भी सिंगुलर होनी चाहिए जो कि प्लूरल है, इसलिए इसको यहाँ से हटा करके इसको सिंगुलर करने की आवश्यकता है। यानी कि पार्ट बी में आर को, आर गलत है, चूँकि इसका सब्जेक्ट वन है तो आर गलत है और आर की जगह पर इज लिखे जाने की आवश्यकता है। Then is sentence 23. Then is sentence 23, 23, some highly significant observations. तो चूँकि देखिए ऑब्जर्वेशंस आया है और ऑब्जर्वेशंस के साथ में हैज आया है, तो ऑब्जर्वेशंस तो अपने आप में प्लूरल वर्ड है और प्लूरल वर्ड है तो उसकी जगह, अ, प्लूरल, उसके साथ प्लूरल सब वर्ब भी आनी चाहिए। तो इसलिए some highly significant observations have been made by the UN secretary general यह आएगा, यानी हैज की जगह पर पार्ट बी में हैज की जगह पर हैव यहाँ पर लिखा जाएगा। बाकी सेंटेंस ठीक है। Some highly significant observations have been made by the UN secretary general Mister Ban Ki Moon in his annual report submitted to the current session of General Assembly.
तो <clears throat> यहाँ पर हैज़ की जगह हैव हो जाएगा, सिर्फ यही करेक्शन है। Twenty fourth sentence, was he a bird he would definitely, तो ये भी क्या है, ये भी एक इमेजिनेटिव सेंटेंस हो गया। इसका सेंस हुआ अगर वह चिड़िया होता, तो चिड़िया होता ही वुड डेफिनेटली फ्लाई, तो वह जरूर ही उड़ जाता। तो इसलिए यहाँ चूँकि होता उड़ जाता के सेंस में हम हमेशा सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो उसके साथ हम हमेशा वर का ही यूज करते हैं। तो वॉज ही अ बर्ड की जगह पर हो जाएगा वर ही ए बर्ड। इस तरह से ट्वेंटी फोर्थ सी में ए पार्ट में वॉज, अ, की वॉज मिस्टेक है और वॉज की जगह यहाँ पर वर हो जाएगा। Twenty fifth sentence, not Vinay and his friends but Seema has surreptitiously taken your photographs and sent them to her friends. तो यहाँ पे देखिए एक तो है Vinay and his friends but Seema, तो अलग-अलग स-, नंबर और अलग-अलग पर्सन के सेंटेंसेस होते हैं और वो एंड से जुड़े हुए होते हैं, तो, अ, वर्ब हमेशा नज़दीक वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज की जाती है। लेकिन यहाँ क्या है, not Vinay and his friends but Seema, तो ये बट से जुड़े हुए हैं, जो कि बट के बाद आने वाला जो नाउन है वह सिंगुलर है। सिंगुलर होने के साथ, अ, इसके साथ हैज आया है जो कि मान्य है, हैज ही आना चाहिए। तो but Seema has surreptitiously taken your photographs and sent them to her friends, तो ये सेंटेंस टोटली चारों तरफ से ठीक है, इसमें किसी करेक्शन की आवश्यकता नहीं है, इसलिए इसका भी आंसर है E, no error, there is no need of making any correction in it. तो इस तरह से आपकी first exercise, uh, revision exercise spotting error of subject and verb agreement, subject verb agreement की इस तरह से यह एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। इसकी अगली एक्सरसाइज आपको अगले वीडियो में मिलेगी। तब तक के लिए thank you and bye bye.